गुड मॉर्निंग स्टूरेंट्स प्रीविएस वीडियो में अपने हीट के बारे में पढ़ा था और अपने देखा था कि जो पॉल्टनेस और दिग्र की जो डिग्री है उसको अपने स्केली तुम मेजर करते हैं जुसको अपन क्या बहुते हैं तो आज तो आज अपन थर्मो로 की डिटेर की देखेंगे अपना बपी किया है देजिव स्केल ठर्मोबितर क्या है स्टामीटर एक आयसा तूम है छो कि तेंप्रेचर को मेंजर करता है इस तरह से ये थर्मोबितर का मैं या निए उनका या यापका सेल्शियस थिक एक पास तैम्मुपटार देखिये के अदर, फाइन एक सफाइन glass tube हो इसका बाइन, पत्री सी glass की dood동 काक्षर की dood동 काचि की dood동 कर एक Access three विल्कुल fine glass tube इसको बोलते हैं पन capillary tube ठीक है Thermometer में fine glass tube होती है जिसको अपन क्या बोलते है capillary tube और जो यह capillary tube है वो एक ठिक glass से protect रहती है ठिक glass tube से मन्तर के एक मोटे कांच्री tube से protect रहती है जिसको अपन बोलते है steam तो देखें capillary तो क्या है जो अंदर बारिक वाली है उसको बोलें कि अपन capillary tube और जिससे protect रहती है उसको अपन क्या बोलेंगे steam steam के उपर इस तरह से marking हो भी जीलों से देखे 100 तक ही अब देखें जो water को अपन boil करते हैं तो water को अपन boil करते हैं गोलिंग और अंडर्ट इकली सेंची पर water liquid state से gas state में करना बोलें लग जाता है क्या बोलिंग करोगे तो 100 degree Celsius पर इसकी क्या बेटर करने लग जाएगी तो कौन से स्टेश्ज में करना तुझा है गेस स्टेश्में तो बातर का boiling point क्या हुता है? 100 degree Celsius. 100 degree Celsius पर roast reference में convert होने लग जाता है. और 0 degree Celsius water का freezing point होता है. Nigitering point मतलब zero degree Celsius पर water turn लग जाता है, मतलब फी birth बन जाता है. तो देकि에 other way, 0 degree Celsius पर to बोटा liquid state से solid state में convert हो जाता है और 100 degree Celsius पे बहुतना लिक्विट से गेस में कर्वाल हो जाता है तो 100 degree Celsius पार्टर का बॉइलिंग पॉइंट है और 0 degree Celsius पार्टर का फ्रीजिंग पॉइंट है अब देखिए जो अपना थर्मोमेटर उसके एक एंड पर यहां पाई ग्लास क्यों लगी होती है जिसके अंदर क्या बढ़ा रहता है मार्टर जिसको अपनी जनरल एंग्मेज में पारा बोलते हैं तो देखिए अब थर्मोमेटर की बिदेल क्या है थर्मोमेटर तो देखिए थर्मोमेटर इस एक तूल एक मेंजर तेंप्रेचर थर्मोमेटर एक तूल है तूल का मिंदल क्या है एक अपरेटर कीará को जिसको मेंजर द करता है तेंप्रेचर हो इटेफ्ज 100 मार्किट बिट्विन 0 ए 100 दिगे इसके अंदर जि़ो से दिक की 100 तक की Parkinson इस यो रेंज है, वो माइनस 10 degree celsius से 110 degree celsius होती है It consists of a very fine glass tube, having a small bar, is called capillary tube इसके अंदर एक बहुत तक्ली सी कांची प्रिम होती है जिसके अंदर बहुत कम, बहुत कम मतलब बहुत कम शेर होता, ठीक है सकरी होती है سकरी से, पत्री सी glass tube होती है, जिसको अपन क्या बहुत है कैपैलल अब देखे, जो तक यू पर है, इसके एक एंदर एक बहुत पत्री कांच की glass की कांची tube होती है इसको अपन glass tube होते है फिल जोबी तो mercury ही, चोटी किस के बढ़े रहती है? अपन पार भी बोलते हैं और अधर एंड इस इस सील आफकर लेगे एयर को इते कैपेटरी ट्यूब और देखें जो कैपेटरी ट्यूब है इसकी एग एंड पे तो फाइंग लास्ट तूब लगी होती जिसमें मर्कृरी बढ़ा होता है और दूसरे का एंड को इसको सील कर दिया जाता है बन्ता बंद कर दिया जाता कबर इसके अंदर जो भी एयर है उसको उटाने के बाद एयर को रिभून करने के बाद इसको सील कर दिया जाता है Capillary tube is protected by active glass tube अब जो यह Capillary tube है वो एक ठिक वतलब कि मोटे glass tube से क्यारे कि प्रोटेक्टर ती स्वरक्षिक रहती है जिसको अपन क्या बोले कि स्टीम ठीक है तब मार्किंग आर्प बेड होंदर स्टीम है और जो यह स्टीम होता है इसके उपर क्या हो एक मार्किंग होती है इस मार्किंग आर्प ग्रेशन और देले और जो मार्किंग किया रहा है यह 010, 20, 30, 500 ठीक है ना इसको अपन क्या बोलते है ग्रेशन या पर देले यह अपना Celsius Thermometer का topic complete हो गया है आपको यह work आपके science के register में करना है Celsius Thermometer का मैंने आपकर रफ़ी diagram बनाया है आपको यह diagram आपकी book से page number 58 से बनाना है इसके बाद next अपन next वीडियो में पढ़ेंगे